pm modi ने की पारसियों के काम की तारीफ, भाजपा नेता Subramanian Swamy ने उठाए सवाल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगलवार को महाराष्ट्र के एक दिन के दौरे पर थे। इस दौरान उन्होंने पुणे के समीप देहू में सत्रहवीं सदी के संत को समर्पित संत तुकाराम महाराज मंदिर में एक शिला मंदिर, राजभवन में जल भूषण भवन और क्रांतिकारियों की गैलरी का उद्घाटन किया और गुजराती समाचार पत्र मुंबई समाचार के द्विशताब्दी समारोह में भाग लिया। उन्होंने कहा कि हमें स्वस्थ बहस और खुली चर्चा की संस्कृति को मजबूत करने की जरूरत है, जो वर्षों से भारत की पहचान रही है। भाजपा नेता Subramanian Swamy ने उठाए सवाल। 1822 में फरदुनजी मर्जबान द्वारा स्थापित गुजराती अखबार मुंबई समाचार के 200 साल पूरे होने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में उनके अपार योगदान के लिए पारसी समुदाय की सराहना की। pm modi ने समाज में पत्रकारिता और समाचारों की प्रासंगिकता और योगदान पर भी बात की, लेकिन pm modi द्वारा पारसी समुदाय के काम की सराहना करने पर भाजपा नेता Subramanian Swamy ने सवाल उठाते हुए कहा कि मोदी को अचानक क्यों एहसास हो गया कि पारसी अद्भुत हैं। मुंबई समाचार समारोह में उन्होंने पारसी समुदाय की प्रशंसा की। महाराष्ट्र में शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी के कटु संबंधों के बीच प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने चार महीने से अधिक समय बाद मंगलवार को मंच साझा किया। दोनों नेताओं ने राजभवन में जलभूषण भवन और क्रांतिकारियों की गैलरी का उद्घाटन किया और बाद में मुंबई में अखबार मुंबई समाचार की दो सौवीं वर्षगांठ के समारोह में भाग लिया। pm modi ने मुंबई समाचार की दो सौवीं वर्षगांठ के समारोह में कहा, मुंबई समाचार के सभी पाठकों, पत्रकारों और कर्मचारियों को इस ऐतिहासिक समाचार पत्र की दो सौवीं वर्षगांठ पर हार्दिक शुभकामनाएं। इन दो सदियों में अनेक पीढ़ियों के जीवन को, उनकी सरकारों को मुंबई समाचार ने आवाज़ दी है। उन्होंने कहा कि मुंबई समाचार ने आज़ादी के आंदोलन को भी आवाज़ दी और फिर आज़ाद भारत के पिछहत्तर वर्षों को भी हर आयु के पाठकों तक पहुंचाया है। भाषा का माध्यम जरूर गुजराती रहा, लेकिन सरोकार राष्ट्रीय था। क्या कहा था pm modi ने भारतीय समुदाय के बारे में? pm modi ने कहा कि भारत का हजारों वर्षों का इतिहास हमें बहुत कुछ सिखाता है। यहाँ जो भी आया, छोटा हो या बड़ा, कमजोर हो या बलवान, सभी को माँ भारती ने अपनी गोद में फलने फूलने का भरपूर अवसर दिया। पारसी समुदाय से बेहतर इसका उदाहरण क्या हो सकता है? pm modi ने कहा कि आज़ादी के आंदोलन से लेकर भारत के नवनिर्माण तक पारसी भाई बहनों का बहुत बड़ा योगदान है। संख्या से हिसाब से समुदाय देश के सबसे छोटे समुदायों में है और एक तरह से माइक्रो माइनॉरिटी है, लेकिन सामर्थ्य और सेवा के हिसाब से बहुत बड़ा है। pm modi ने कहा कि समाचार पत्रों का, मीडिया का काम समाचार पहुंचाना है, लोक शिक्षा का है और समाचार और सरकार को कुछ कमियां हैं तो उनको सामने लाने का है। मीडिया का जितना अधिकार आलोचना का है, उतना ही बड़ा दायित्व सकारात्मक खबरों को सामने लाने का भी है। बीते दो वर्षों में कोरोना काल के दौरान जिस प्रकार हमारे पत्रकार साथियों ने राष्ट्रहित में एक कर्मयोगी की तरह काम किया है, उसको भी हमेशा याद किया जाएगा। भारत के मीडिया के सकारात्मक योगदान से भारत को सौ साल के बाद सबसे बड़े संकट से निपटने में मदद मिली। उन्होंने कहा कि ये देश डिबेट और डिस्कशंस के माध्यम से आगे बढ़ने वाले समृद्ध परिपाटी का देश है। हजारों वर्षों से हमने स्वस्थ बहस को, स्वस्थ आलोचना को, सही तर्क को सामाजिक व्यवस्था का हिस्सा बनाया है। हमने बहुत कठिन सामाजिक विषयों पर भी खुलकर स्वस्थ चर्चा की है। यही भारत की परिपाटी रही है जिसको हमें सशक्त करना है।